आज हम बात करने वाले हैं टिश्यू के बारे में। तो सबसे पहले what is tissue? Tissue is a group of cell और इस ग्रुप में प्रेजेंट सारे सेल का स्ट्रक्चर सेम होता है और ये सारे मिलकर कोई एक काम करते हैं। देखो, सेल्स मिलकर बनाते हैं टिश्यू और tissues मिलकर बनाते हैं ऑर्गन, ऑर्गन्स बनाते हैं ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गन सिस्टम मिलकर बनाते हैं organism. Organism like you, me, your father, your mother, your dog etcetera. हमारी बॉडी में टिश्यू बनते ही क्यों हैं? जैसे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है उसके अंदर सिर्फ एक सेल होता है जो सारे काम करता है, लाइक डाइजेशन, रिप्रोडक्शन, रेस्पिरेशन और भी बहुत सारे। और जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है उसके अंदर तो हमें पता ही है मिलियंस ऑफ सेल होते हैं। अगर मान लो सारे सेल मिलकर सारे काम करने लग जाएंगे तो तो गड़बड़ हो जाएगी बाबा। इसीलिए सेल्स के ग्रुप्स बनाए जाते हैं जिन्हें हम टिश्यू कहते हैं, उन्हें ही कुछ कुछ काम दिया जाता है। अब हम पढ़ने वाले हैं Plant tissues के बारे में। Plant tissues होते हैं दो टाइप के, एक होता है Meristematic tissues और एक होता है Permanent tissues. Meristematic tissues में जो सेल होते हैं वो कैपेबल होते हैं अपने आप को डिवाइड करने में, और जो Permanent tissues में सेल होते हैं वो डिवीजन को छोड़कर सारे काम करते हैं। Meristematic tissues होते हैं तीन टाइप के, एपिकल, लैटरल और इंटरकैलरी। एपिकल ये प्रेजेंट होते हैं प्लांट की टिप और रूट में। इनका काम होता है सेल की डिवीजन प्रोसेस से प्लांट की लेंथ बढ़ाना। लैटरल मेरिस्टम ये प्रेजेंट होते हैं प्लांट की स्टेम में, इनका काम होता है प्लांट की थिकनेस बढ़ाना। इंटरकैलरी मेरिस्टम ये प्रेजेंट होते हैं leaves के बीच में और इंटरनोड्स में। ये टिश्यू हेल्प करते हैं ब्रांचेस, न्यू फ्लावर्स, leaves निकलने में। अब बारी है Permanent tissues पढ़ने की। तो Permanent tissues होते हैं हमारे दो टाइप के, सिंपल और कॉम्प्लेक्स। ये जो सिंपल टिश्यू होते हैं ये एक टाइप के सेल से मिलकर बने होते हैं, और ये जो कॉम्प्लेक्स टिश्यू होते हैं ये मोर देन वन टाइप्स के सेल से मिलकर बने होते हैं। तो सिंपल हमारे होते हैं तीन टाइप के, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। पैरेन्काइमा का काम होता है स्टोरेज एंड फोटोसिंथेसिस का, और कोलेनकाइमा का काम होता है सपोर्ट प्रोवाइड करना, और स्क्लेरेन्काइमा का काम होता है मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना एंड प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, वो भी मैच्योर Plant tissues को। अब हम पढ़ते हैं कॉम्प्लेक्स टिश्यू के बारे में। इसके दो टाइप्स होते हैं, जाइलम और फ्लोएम। ये जो जाइलम होते हैं इनका काम होता है वाटर को ट्रांसपोर्ट करना, और ये जो फ्लोएम होते हैं इनका काम होता है फूड को ट्रांसपोर्ट करना। अब हम बात करने वाले हैं animal tissues के बारे में। तो animal tissues होते हैं फोर टाइप्स के, एपिथेलियल, मस्कुलर, कनेक्टिव और नर्वस। तो सबसे पहले एपिथेलियम टिश्यू के बारे में पढ़ते हैं। एपिथेलियम टिश्यू एक ऐसा टिश्यू होता है जो हमारी बॉडी के वेरियस पार्ट्स को कवर करता है और इसका मेन काम होता है protection, absorption and secretion. Epithelium के कुछ टाइप होते हैं। सबसे पहला है सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम। ये एक single layer of flat cell से बना होता है। ये हमारे मेनली ब्लड वेसल्स और लंग्स के एल्वियोलाई में पाया जाता है।
स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस, ये भी एकदम सिंपल स्क्वैमस की तरह ही होता है, बस इसमें मल्टीपल लेयर पाई जाती हैं, वो भी फ्लैट सेल की। ये मेनली स्किन एंड माउथ की लाइनिंग में पाए जाते हैं। क्यूबॉइडल एपिथेलियम, इसमें सेल क्यूब शेप के होते हैं और ये ग्लैंड्स और डक्ट्स में पाए जाते हैं। इनका काम होता है absorption, secretion, excretion. Columnar epithelium, ये टॉल नैरो सेल से बने होते हैं, ये हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में पाए जाते हैं। इनका काम होता है absorption and secretion. Ciliated epithelium, कुछ क्यूबॉइडल और कॉलमनर सेल के सरफेस पे सीलिया प्रेजेंट होती है, उन्हें सीलिएटेड एपिथेलियम कहते हैं। इनका काम होता है किसी भी सब्सटेंस को मूव करवाना, ये फिलोपियन ट्यूब में पाए जाते हैं। ग्लैंडुलर एपिथेलियम में भी कॉलमनर सेल पाए जाते हैं, वो बस अपने आप को थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं और ग्लैंड्स में केमिकल सिक्रेट करने का काम करते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे मस्कुलर टिश्यू के बारे में। मस्कुलर टिश्यू का मेन काम होता है बॉडी पार्ट्स को मूव करवाना। मस्कुलर टिश्यू होते हैं तीन टाइप के, स्ट्राइएटेड मसल्स, स्मूथ मसल और कार्डियक मसल्स। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्ट्राइएटेड मसल्स के बारे में। ये मसल्स हमारी बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, फेस और भी बहुत सारी जगहों पे पाई जाती हैं। इनका मेन काम होता है हमारी बॉडी को मूव करवाना। ये मसल्स हमारे कंट्रोल में होती हैं, इसीलिए हम इन्हें वॉलेंट्री मसल्स भी कहते हैं। ये सारी मसल्स हमारी स्केलेटन से अटैच्ड होती हैं, इसीलिए इनका एक दूसरा नाम भी है स्केलेटन मसल्स। इन मसल्स के ऊपर कुछ ऐसे पैटर्न्स होते हैं, इसलिए इन्हें स्ट्रिएटेड मसल्स कहा जाता है। इन मसल्स में जो सेल प्रेजेंट होते हैं वो होते हैं सिलेंड्रिकल शेप्ड, अनब्रांच्ड और मल्टी न्यूक्लिएटेड। अब बारी है स्मूथ मसल के बारे में पढ़ने की। ये हमारे स्टोमक, इंटेस्टाइन और जो भी होलो ऑर्गन होते हैं उनकी वॉल में पाए जाते हैं। स्मूथ मसल में जो सेल होते हैं वो long, spindle shaped and single nucleated होते हैं। अच्छा तुम ही सोचो, डाइजेशन हमारे कंट्रोल में होता है? नहीं ना, इसीलिए ये मसल्स हमारे इनवॉलेंट्री होते हैं। कार्डियक मसल, ये नाम से ही पता लग रहा है कि ये हमारे हार्ट में पाए जाते हैं। कार्डियक मसल में जो सेल होते हैं वो cylindrical shaped, branched and uninucleated होते हैं और हार्ट भी अपने कंट्रोल में नहीं होता। अरे मैं ये कह रहा हूँ कि ये भी इनवॉलेंट्री मसल है, हमारे बोलने से थोड़ी नहीं काम करता है। अब हम बात करेंगे कनेक्टिव टिश्यू के बारे में। कनेक्टिव टिश्यू नाम से ही पता लग रहा है कि कनेक्ट करने का काम करता है, जैसे बोन को बोन से, मसल को मसल से। कनेक्टिव टिश्यू के कुछ टाइप्स होते हैं, वो ऐसे हैं: areolar tissue, adipose tissue, dense regular tissue, skeleton tissue, fluid tissue. तो सबसे पहले एरियोलर टिश्यू के बारे में पढ़ते हैं। ये टिश्यू स्किन को मसल से जोड़ने का काम करते हैं और ये इंटरनल ऑर्गन को सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं और ये tissues को रिपेयर करने में हेल्प भी करते हैं। अब बात करते हैं एडिपोज टिश्यू की। ये स्किन के नीचे पाए जाते हैं और ये दो ऑर्गन्स के बीच में भी पाए जाते हैं। ये टिश्यू फैट रिजर्वर की तरह होते हैं और ये हमारी बॉडी को मैकेनिकल शॉक से बचाते हैं। अब बारी है डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू को पढ़ने की। तो इसमें दो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, टेंडन और लिगामेंट। टेंडन मसल्स को बोन्स से जोड़ने का काम करता है और जो लिगामेंट होता है वो बोन को बोन से जोड़ने का काम करता है। स्केलेटन टिश्यू, ये हमारे दो टाइप के होते हैं, कार्टिलेज एंड बोन। कार्टिलेज ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होते हैं, ये हमारे ईयर पिन्ना, नोज ऐसी जगहों पे पाए जाते हैं। ये हमारी बॉडी को सपोर्ट एंड फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। बोन्स, जैसा कि हम जानते हैं बोन्स हमारी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं।
फ्लेक्सिबल नहीं होती हैं, ये हमारी बॉडी को शेप प्रोवाइड करती हैं और जो इंपॉर्टेंट ऑर्गन होती हैं उन्हें प्रोटेक्ट करके रखती हैं, जैसे कि हमारा ब्रेन। अगला है हमारा फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। इसके भी दो टाइप होते हैं, ब्लड और लिम्फ। ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू होता है, ये आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट से मिलकर बनता है, ये तो सबको पता ही है। और ये हमारी पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। और ये लिम्फ एक कलरलेस फ्लूइड होता है, इसका काम लगभग ब्लड जैसा होता है और कुछ नहीं, बस। अब हम पढ़ेंगे नर्वस टिश्यू के बारे में। नर्वस टिश्यू हमारी बॉडी में कम्युनिकेशन का इंपॉर्टेंट हिस्सा है। नर्वस टिश्यू बनते हैं नर्व सेल से। ये कुछ ऐसे दिखते हैं। इनका मेन काम होता है मैसेज को ट्रांसफ़र करना in the form of electrical signal. Nervous tissue हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में पाए जाते हैं और ये हमारी बॉडी की बहुत सारी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करते हैं। अगर टिश्यू चैप्टर तुम्हें पूरा समझ में आ गया है तो एक क्वेश्चन का आंसर दो, ऐसा कौन सा टिश्यू है जो फैट को स्टोर करता है?